Hello दोस्तों, आज ajay devgn की अगली फिल्म bholaa का सेकंड teaser रिलीज किया गया एंड ये फिल्म ऑफिशियल रीमेक है 2019 की तमिल फिल्म kaithi का। एंड आपका तो पता नहीं बट मेरे लिए यहाँ पर जो बात है वो ये है कि bholaa मेरे लिए एक कम्प्लीटली फ्रेश कॉन्सेप्ट है, फ्रेश प्लॉट है और इसका 111 सेकंड का ये teaser स्टोरी लाइन को जरा भी रिवील नहीं होने देता। 2019 में जब kaithi रिलीज हुई थी तो वो फिल्म मैंने आज तक नहीं देखी क्योंकि उस वक्त मैं review नहीं करता था, तो मैं साउथ इंडिया की लगभग सारी ही मूवीज को स्किप कर देता था। ऑल्दो बाहुबली, केजीएफ और रोबोट की बात थोड़ी अलग थी। सो मेरे लिए यही फिल्म पूरी तरह से फ्रेश है और स्टोरी लाइन के बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं है और ना ही इस teaser को देखकर कुछ भी समझ में आता है। करीब करीब दो मिनट के इस teaser में ताबड़तोड़ एक्शन, बैकग्राउंड में एक रिक्रिएटेड स्लो मोशन में गाना सुनाई पड़ता है और ये teaser पूरी तरह से डार्क है, मतलब दिन के उजाले की सिर्फ दो चार ही सीन्स यहाँ पर हैं। सो ये फिल्म हाइप तो क्रिएट कर रही है, मतलब जब से इसका फर्स्ट teaser आया है तभी से यह फिल्म चर्चा का विषय बनी हुई है। एंड मैं पर्सनली खुद भी एक्साइटेड था जब से मुझे पता चला कि सेकंड teaser आने वाला है और मैं कहूंगा कि यह teaser मुझे बहुत पसंद आया। हालांकि यहाँ पर लार्जर देन लाइफ एक्शन है, मोटर बाइक्स हवा में अजीबोगरीब तरह से उड़ रही हैं और दूसरे एक्शन सीक्वेंसेस नजर आते हैं and ajay devgn fully action mode में नजर आ रहे हैं। उनके अलावा यहाँ पर तब्बू, दीपक डोबरियाल, गजराज राव, संजय मिश्रा भी नजर आएंगे। एंड मैंने तो ये भी सुना है कि यहाँ पर अभिषेक बच्चन गेस्ट अपीयरेंस में नजर आ सकते हैं और ajay devgn के साथ ही साथ यहाँ पर दीपक डोबरियाल की भी तारीफ की जानी चाहिए, वो आई गेस फिल्म में नेगेटिव किरदार में है और कुछ सेकंड के लिए तब्बू भी नजर आती हैं एंड वो भी अच्छी लगती हैं। सो दोस्तों, मैं इस फिल्म को फ्रेश ऑडियंस की तरह ही देखूंगा। कहने का मतलब मैं व्यूज के लिए, review करने के लिए या फिर किसी भी वजह से इस फिल्म को देखने से पहले kaithi को नहीं देखूंगा, क्योंकि मैं इस फिल्म bholaa को किसी भी वजह से स्पॉइल नहीं करना चाहता। एंड हो सकता है कि जो लोग kaithi को देख चुके हैं उनका व्यू, उनका टेक, उनकी राय मुझसे थोड़ी अलग हो इस teaser पर, बट मुझे तो यह बहुत पसंद आया। एंड इस teaser को देखने के बाद मैं कह सकता हूँ कि बॉलीवुड की कोई फिल्म एक लंबे समय के बाद मुझे एक्साइट कर रही है, तो व्यक्तिगत तौर पर मैं कह सकता हूँ कि ये फिल्म हमें कुछ अच्छा ऑफर करेगी। हालांकि ajay devgn पहले भी दृश्यम 2 जैसी एक कमाल की फिल्म बॉलीवुड को दे चुके हैं, ऑल्दो रीमेक तो वो भी थी एंड ये भी है, बट उसके बावजूद भी मेरी सारी उम्मीदें ajay devgn से ही हैं, वही बॉलीवुड को सही रास्ते पर लेकर आ सकते हैं। और बैकग्राउंड में जो गाना सुनाई पड़ता है, आज फिर जीने की तमन्ना है, लग रहा है कि उस क्लासिक गाने का रिक्रिएटेड वर्जन भी अच्छा हो सकता है। सो इंतजार रहेगा फिल्म के ऑफिशियल trailer का एंड फिल्म रिलीज होगी 30 मार्च को। तो मैं एक बार फिर कहता हूँ कि एक फ्रेश ऑडियंस के तौर पर bholaa का ये teaser मुझे बहुत पसंद आया एंड मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस फिल्म को movie हॉल में देखने के लिए। सो फिलहाल इस teaser के लिए 4 स्टार्स। एंड इस teaser के रिलीज के बाद मैंने कहीं पर यह भी पढ़ा, सोशल मीडिया पर किसी ने ये लिखा था कि बॉलीवुड में बेस्ट रीमेक सिर्फ ajay devgn ही बना सकते हैं। So 4 stars, that's my rating for second teaser of Bholaa. मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो पर रिएक्ट अवश्य करें, फिर चाहे आप लाइक करें या dislike, it's up to you. बाकी अगर आप लोगों ने ये सेकंड teaser देखा है bholaa का तो मुझे नीचे लिखकर बताना कि आप लोगों को ये teaser कैसा लगा, आप लोगों का इस पर क्या टेक है एंड आपको यहाँ पर क्या अच्छा और क्या बुरा लगा। And of course like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को। चलिए it's the moment for me to say tata.